एवरीवन, मैं mahendra pandey आप लोगों का अपने YouTube channel KCi Tally specialist में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज मेरे Tally ऑनलाइन क्लास का टॉपिक है Order Processing में सेल्स ऑर्डर। आज की क्लास में मैं आप लोगों को सेल्स ऑर्डर में हम ऑर्डर कैसे रिसीव करते हैं, Delivery Note को हम कैसे प्रेषित करते हैं तथा हम Rejection इनको कैसे डिडक्ट कराते हैं और जो रिसीव्ड ऑर्डर होता है उसे हम कैसे सेल करते हैं, आज की वीडियो में हम कम्प्लीटली जानेंगे। तो इस वीडियो को देखने से पहले हमारी पिछली वीडियो जो Order Processing का पार्ट वन है, Purchase Order Processing पर है, उस वीडियो को ज़रूर देख लेंगे, because अगर आप उसे देख लेते हैं तो आपको completely Order Processing step by step समझ में आ जाएगा। तो आज की वीडियो सेल्स ऑर्डर पे है और वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही खास है। वीडियो को लास्ट तक देखें तथा यदि आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब न किया हो तो अभी कर लें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें तथा हमारी वीडियोस को शेयर करना ना भूलें, because जितना ही आप शेयर करेंगे उतने लोगों को इससे computer की फ्री क्लासेस मिल पाएंगी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और हम देखते हैं कि Tally में हम Order Processing को कैसे कंप्लीट करते हैं। आप देख पा रहे हैं हमारे computer स्क्रीन पर Tally के main window gateway of Tally पर हम अवेलेबल हैं और आज का मेरा टॉपिक है Order Processing में Sales Order Processing। पिछली क्लास मेरी Order Processing Purchase Order Processing पर था, उसको आप जरूर देख लेंगे, वीडियो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक रहेगा, वहां से आप उसको प्राप्त कर सकते हैं। पिछली क्लास में फीचर्स में जा करके Order Processing को एक्टिवेट किया था, तो मैं एक बार फिर से आपको दिखा दे रहा हूँ क्या करते हैं। हम बटन बार पर जाते हैं, फीचर्स पर क्लिक करते हैं और यहाँ से हम इन्वेंट्री फीचर्स पर जाते हैं और यहाँ पर एंटर करेंगे या फिर हम आई प्रेस करेंगे, नीचे एंटर करते हुए आ जाते हैं। आप देख पा रहे हैं Order Processing के अंतर्गत इनेबल Purchase Order Processing है, इसे हम यस कर लेते हैं। इनेबल Sales Order Processing को भी यस कर लेते हैं तथा आगे हम आ जाते हैं अदर फीचर्स में। हम यहाँ से ट्रैकिंग नंबर, Delivery Note प्रेषित करने के लिए तथा Rejection इन को डिडक्ट कराने के लिए हम इन दोनों ऑप्शंस को यस कर लेते हैं, जैसा कि पिछली वीडियो में मैंने आप लोगों को डीपली बताया हुआ है। तो यहाँ से हम कंट्रोल ए करके इसको सेव कर लेते हैं तथा स्टेटरी में हम जा कर के यहाँ से जीएसटी को भी इनेबल कर लेते हैं, जबकि पहले से मैंने कर रखा है इस वीडियो में। मैं एक बार आपको इसलिए बता दे रहा हूँ कि यदि आपको कोई भी कंफ्यूजन है तो आप यहाँ से फिर से इसको देख लेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। हम यहाँ से कंट्रोल लेकर के सेटिंग को सेव कर लेते हैं और हम बैक आ जाते हैं। तो हम एक एग्जाम्पल देख लेते हैं जिस पर हम Sales Order Processing को यूज़ करेंगे। Sales Order Processing का हमारा एग्जाम्पल है KCI and company receive an order from Sky Computers for the following items. Order number है S O slash zero zero one. Items हैं माउस, कीबोर्ड, हार्ड डिस्क। इसमें माउस पंद्रह पीस एक सौ दस रुपये के रेट से, कीबोर्ड पंद्रह पीस दो सौ पचहत्तर के रेट से, हार्ड डिस्क सात पीस अड़तीस सौ के रेट से। तो हम बैक करके चले जाते हैं Tally में और हमने सारे लेजर्स क्रिएट कर रखे हैं। हम पार्टी लेजर केवल बना लेंगे और सारे लेजर्स हमारे क्रिएट हैं। हम यहाँ चलते हैं अकाउंट इन्फो में, पार्टी लेजर क्रिएट कर लेते हैं।
स्काई कंप्यूटर्स, हम इन्हें से ऑर्डर रिसीव कर रहे हैं तो ये हमारे सन्ड्री डेटर हो जाएंगे, चूँकि इन्हें हमें माल बेचना है। जिसको भी लेज़र क्रिएशन में प्रॉब्लम है वो हमारी पिछली वीडियोस ज़रूर देख लेंगे, जिससे उनका कोई भी कंफ्यूजन जो होगा वो क्लियर हो जाएगा। माल सेल करना तो कोई ज़रूरी नहीं है जिसे आप माल सेल कर रहे हो वो भी जीएसटी से एक्टिवेटेड हो, जीएसटी रजिस्टर्ड हो। हम किसी को भी माल सेल कर रहे हैं जी, हम जिससे माल परचेज कर रहे हैं, जिसे हमें जीएसटी पे करना है, उसका जीएसटी रजिस्ट्रेशन होना मस्ट है। हम बैक करके आ जाते हैं और अब हम चलते हैं बाउचर कर लेते हैं। आइटम्स वगैरह हमने क्रिएट कर रखा है। हम आ जाते हैं ऑर्डर बाउचर में। को मैंने पिछली वीडियो में बताया कि परचेज ऑर्डर के लिए हम अल्ट प्लस एफ फोर करते हैं तथा सेल्स ऑर्डर के लिए हम अल्ट प्लस एफ फाइव करते हैं। तो आज का मेरा जो टॉपिक है Sales Order Processing है। तो हम सेल्स ऑर्डर कैसे रिसीव करते हैं आप देखेंगे। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं सेल्स ऑर्डर में नंबर वन करके है। पार्टी नेम हम यहाँ चुनते हैं जिसे हम, जिससे हम ऑर्डर रिसीव कर रहे हैं। स्काई कंप्यूटर्स, पार्टी में हमारा स्काई कंप्यूटर्स है, इसको हम एंटर करते हुए बाहर आ जाएंगे। हम यहाँ ऑर्डर नंबर डालेंगे। आपको भी मैंने एग्जाम्पल में दिखाया कि ऑर्डर नंबर है S O slash zero zero one. Enter करके नीचे आते हैं। हम यहाँ लेजर चुनेंगे, सेल्स लेजर, बिकॉज हम सेल्स ऑर्डर रिसीव कर रहे हैं। और हमारा आइटम क्या क्या है, माउस की हम पंद्रह पीसेस रिसीव कर रहे हैं। हमने आपको पिछली वीडियो में बताया था जो ऑर्डर हम रिसीव कर रहे हैं वो उसका ड्यू ऑन कितने दिन तक हमें ऑर्डर कंप्लीट करना है वो यहाँ हम डेट डालते हैं। तो हम जैसे प्रेजेंट में इसी करेंट डेट में ही हमें ऑर्डर कंप्लीट करना है तो हम यहाँ टू नवंबर ही रहने देते हैं। हमारा माउस का पीस पंद्रह पीस पर हम सेल कर रहे हैं और एक सौ दस रुपये के रेट से आपका माउस की सेलिंग रेट है, जो आपका सेलिंग प्राइस है जिसे हम स्टैंडर्ड रेट कहते हैं। एंटर करते आते हैं। कीबोर्ड है हमारा, जो हमें कीबोर्ड सेल करना है। कीबोर्ड हम, हमें कितना ऑर्डर मिला कीबोर्ड सेल करने का, पंद्रह पीस का है और ये दो सौ पचहत्तर के रेट से हम सेल कर रहे हैं। हार्ड डिस्क है। इस तरह से जितने भी आइटम आपको, जितने भी आइटम का आपको ऑर्डर रिसीव हुआ है वो आप यहाँ ऐसे डालते चले जाएंगे। सेवन पीसेस हम हार्ड डिस्क प्रेषित कर रहे हैं अड़तीस सौ के रेट से। ये हो गया। इस तरह से यदि और भी आइटम है तो आप उसको भी दे सकते हैं। हम एंटर करके नीचे आ जाते हैं। हमें सी जी एस टी प्रोवाइड करना है। सी जी एस टी सिक्स परसेंट है और S G S T six percent है। कुल बत्तीस हज़ार तीन सौ पचहत्तर रुपये हुआ आपके आइटम का रेट। और इसमें अगर हम जीएसटी को इंक्लूड कर दें तो कुल छत्तीस हज़ार दो सौ इकसठ रुपये का माल हमें बेचना है जिसका हमने ऑर्डर रिसीव किया हुआ है। हमें डिडक्शन चेक करना है, टैक्स एनालिसिस देखना है, तो अल्ट के साथ हम ए प्रेस कर देंगे तो टैक्स एनालिसिस आ जाएगा। और यहाँ से हम अल्ट प्लस एफ वन करेंगे तो डिटेल्ड में हमें प्रेषित हो जाएगा कि माउस पर क्या सेंट्रल टैक्स लगा हुआ है, क्या स्टेट टैक्स लगा हुआ है, कीबोर्ड पर कितना हमारा सेंट्रल टैक्स है, स्टेट टैक्स है और हार्ड डिस्क पर कितना लगा हुआ है। इसको हम यहाँ से चेक कर सकते हैं। बैक करके आ जाते हैं, एंटर करते हैं और यहाँ से हम इसे एक्सेप्ट कर लेते हैं। को हम sales order processing outstanding report check करा देते हैं। डिस्प्ले में जाते हैं हम, यहाँ एंटर करते हैं, स्टेटमेंट ऑफ इन्वेंट्री पर आ जाएंगे, यहाँ एंटर करेंगे, नीचे आप आ जाएंगे, सेल्स ऑर्डर आउटस्टैंडिंग पर चले जाएंगे। सेल्स ऑर्डर आउटस्टैंडिंग हमने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि अगर हमें ग्रुप वाइज चेक करना है हम ग्रुप वाइज चेक कर सकते हैं, लेज़र आइटम वाइज चेक करना आइटम वाइज चेक करना चाहें तो आइटम वाइज चेक कर लें, और अगर हम लेज़र वाइज चेक करना चाहते हैं तो हम लेज़र वाइज चेक कर सकते हैं। अगर हम ऑल ऑर्डर्स पर जाएंगे तो हमारा डिटेल्ड में आपको प्रेषित हो जाएगा कितना ऑर्डर है क्वांटिटी, कितना बैलेंस क्वांटिटी है, क्या रेट है आइटम पर आइटम का, वैल्यू क्या है और उसका ड्यू ऑन क्या है। कंप्लीट आपको यहाँ सब बड़े ही ट्रांसपेरेंटली प्रेषित हो जाएगा। हम बैक करके आ जाते हैं और अब हम जो हमने ऑर्डर रिसीप्ट किया हुआ है उसके हम उसके लिए हम ट्रैकिंग नंबर देंगे और Delivery Note को हम प्रेषित करेंगे। ट्रैकिंग नंबर को हम कैसे ऐड करते हैं ऑर्डर्स पर, उसको हम यहाँ से देखते हैं। हम यहाँ ऑर्डर वाउचर पे चले जाएंगे और हम यहाँ अल्ट के साथ F8 करेंगे तो Delivery Note शो होकर के आ जाएगा। परचेज ऑर्डर के लिए हम ट्रैकिंग नंबर कहाँ डालते हैं, Receipt Note में, और सेल्स ऑर्डर के लिए हम ट्रैकिंग नंबर Delivery Note में डालते हैं। हम यहाँ पर कोई भी रेफरेंस नंबर देंगे, हम यहाँ दे देते हैं D N slash zero zero one. Enter करते आते हैं, हम पार्टी का चुनाव करते हैं जिस पार्टी से हमने ऑर्डर रिसीव किया हुआ है। एंड ऑफ लिस्ट करते हैं, एंटर करते हुए आते हैं। हमने ऑर्डर नंबर यहाँ चुन लिया है और ऑर्डर नंबर चुनने के नाते डायरेक्टली आपका जितने आइटम का आपने ऑर्डर रिसीव किया हुआ है सारे आइटम्स आ जाएंगे। और यहाँ से हम एंटर करते हुए पर आइटम पर उसका ट्रैकिंग नंबर, जो हमारा Delivery Note का रेफरेंस नंबर है वही उसका ट्रैकिंग नंबर हो जाता है, जिससे हमारा कस्टमर अपने आइटम्स को ट्रैक कर सकता है। एंटर करते हुए पर आइटम के साथ हम यही करने वाले हैं। यहाँ ट्रैकिंग नंबर हम डाल देंगे, यहाँ ऑर्डर नंबर हो गया और हम एज इट इज़ रहने देंगे, एंटर कर देंगे। फिर हम नेक्स्ट आइटम के साथ ऐसे ही जाएंगे, सबके साथ यही प्रोसेस हम करेंगे। एक्सेप्ट कर लेते हैं, ट्रैकिंग नंबर हो गया। अब मान लीजिए जब हमने Delivery Note प्रेषित किया तो हमारे कस्टमर ने उस आइटम्स में अगर कुछ Rejection करना चाहता है, कुछ रिजेक्ट करना चाहता है, कुछ उसमें से कम करना चाहता है, तो उसके लिए हम क्या करते हैं, Rejection इन वाउचर पे जाते हैं। हम Rejection इन से हम उसमें अपने आइटम का जो हमारा रिसीव्ड ऑर्डर है उसमें से हम उसको डिडक्ट करा देते हैं। तो हम यहाँ क्या करते हैं, कंट्रोल के साथ F6 करते हैं और Rejection इन ओपन होकर के जाता है। जब हम परचेज ऑर्डर बुक करते हैं तो उसमें हम अपने सप्लायर को Rejection आउट प्रेषित करते हैं, और जब हम माल को रिसीव, जब हम ऑर्डर रिसीव करते हैं सेल्स ऑर्डर के थ्रू, तो हम अपने कस्टमर से Rejection इन डिडक्ट करते हैं। तो Rejection इन वाउचर में हम अपने यहाँ पार्टी लेज़र अकाउंट को हम चुनेंगे और लेज़र अकाउंट में हमारा पार्टी है स्काई कंप्यूटर्स। उसका यदि हमने एड्रेस वगैरह डाल रखा है तो customer name and address automatic इसमें आ जाएगा। एंटर करते हुए हम आएंगे और यहाँ पे जो आइटम हमें रिजेक्ट करना है उसमें से हम Rejection दिखा देंगे। जैसे हमें हार्ड डिस्क का एक पीस यहाँ से हमें रिजेक्ट करना है, यहाँ हम वन पीस कर लेते हैं, एंड ऑफ लिस्ट करते हैं। और हमें कीबोर्ड एक पीस रिजेक्ट करना है मान लीजिए, तो हम यहाँ से, मतलब हमें कस्टमर से Rejection प्राप्त हुआ तो उसको हम यहाँ डिडक्ट करेंगे, जो Rejection इन हुआ है उसको हम यहाँ पर डिडक्ट करा देंगे। और यहाँ हम डिडक्ट Rejection इन डिडक्ट करा देने से जब हम माल को सेल करेंगे तो ऑटोमेटिक जो रिजेक्ट हो चुका है, जो हमने उसमें Rejection डिडक्ट करा दिया है, वो वो आइटम सेलिंग में नहीं आएंगे, उतना उसमें से माइनस हो जाएगा। अब हम चलते हैं सेल करके देखते हैं। तो यहाँ से हम F8 प्रेस करेंगे तो सेल्स वाउचर आपके सामने ओपन होकर के आ जाएगा। यहाँ हम रेफरेंस नंबर देंगे S C dash zero zero one, हमने एक रेफरेंस नंबर डाल दिया, एंटर करा। यहाँ हमने पार्टी को चुना, यहाँ हमने Delivery Note जो हमारा ट्रैकिंग नंबर था वो हमने चुना, एंड ऑफ लिस्ट किया। यहाँ डिस्पैच डॉक्यूमेंट नंबर कुछ है तो उसको हम डाल देते हैं, कुछ भी हमने ऐसे डाल दिया यहाँ पर, अगर आप आवश्यकता समझें, चूँकि आपका इनवॉइस, मैं इसको कम्प्लीटली एक अलग इसके लिए सेपरेट वीडियो बनाऊंगा, इनवॉइस हम कैसे मेंटेन करते हैं, इनवॉइस बिल कैसे हम बनाते हैं। हम यहाँ आपको Order Processing बता रहे हैं, तो अभी हम उसके लिए इसको हम डीपली किसी एक वीडियो में आपको बताएंगे। तो यहाँ हम ऐसे ही कुछ भी डाल करके एंटर करते हुए चले आए और इसको हमने यहाँ से एक्सेप्ट किया। सेल्स हम चुनेंगे, आप देख पा रहे हैं माउस पंद्रह पीस, जैसा कि मैंने अभी उसमें दिया हुआ था, पंद्रह पीस हो गया। कीबोर्ड चौदह पीस, जबकि पंद्रह पीस का हमने ऑर्डर रिसीव किया हुआ था, बट एक पीस रिजेक्ट कर दिया, इसलिए चौदह पीस आ गया। हार्ड डिस्क सात पीस का ऑर्डर रिसीव किया हुआ था, बट ऑटोमेटिक ये सिक्स पीस हो गया, बिकॉज Rejection इनमें उसको हमने डिडक्ट करा दिया। तो इस तरह से आपने देखा जो माल हमने सेल करना है, ऑटोमेटिक वो माल की क्वांटिटी और जो रेट हमने ऑर्डर बुक करते टाइम दिया हुआ था वो यहाँ पर डिडक्ट होकर के आ गया। अब यहाँ से हम एंटर करके इसको एक्सेप्ट कर लेते हैं।
एंटर कर लिया, एक्सेप्ट कर लिया। अगर हमें इसका बिल प्रिंट करना है तो अल्ट के साथ हम पी कर लेते हैं और यहीं पर इसका बिल प्रिंट हो जाएगा। और यहाँ से अल्ट जेड करके आप देखेंगे आपके सामने बिल प्रेजेंट हो जाएगा जो माल हम सेल कर रहे हैं। तो ये आपका बिल हो गया। हम यहाँ से स्केप करके बैक करके आते हैं, इसको एक्सेप्ट करके सेव कर लिया। अगर हम यहाँ से जाकर के थोड़ा सा रिपोर्ट चेक करें, आउटस्टैंडिंग रिपोर्ट, तो हम डिस्प्ले पर जाएंगे, स्टेटमेंट ऑफ इन्वेंट्री पर जाएंगे और सेल्स ऑर्डर आउटस्टैंडिंग पर जाएंगे और यहाँ हम ऑल ऑर्डर में जा कर के चेक कर लें तो आप देख पा रहे हैं ऑर्डर जो कंप्लीट ऑर्डर किस कीबोर्ड के लिए हमने 15 पीस बुक किया होता उसमें अभी हमारा एक बैलेंस एक पेंडिंग है और हार्ड डिस्क का हमने जो लिया हुआ था साथ उसमें एक पेंडिंग है। ये पेंडिंग क्यों है तो उसका डिटेल दिखाएगा, चूँकि इसमें एक Rejection हो गया, रिजेक्ट कर दिया गया है, इसका डिडक्शन हो चुका है। तो 15 में से 1 माइनस कर दिया गया तो 14 पीसेस बचा। ऐसे ही हार्ड डिस्क के साथ भी है। तो आपने देखा कि सेल्स ऑर्डर आउटस्टैंडिंग हम कैसे चेक कर सकते हैं और स्टार्टिंग से हम ऑर्डर कैसे बुक करते हैं, उस पर हम Delivery Note कैसे प्रेषित करते हैं तथा हम Rejection इनको कैसे डिडक्ट करते हैं, ऑर्डर रिसीव्ड ऑर्डर को हम सेल्स कैसे करते हैं तथा सेल्स ऑर्डर आउटस्टैंडिंग हम कैसे चेक करते हैं, बिल हम कैसे प्रिंट करते हैं, कंप्लीटली इस वीडियो में आपने देखा। आशा करते हैं कि वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करें, शेयर करें। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब ना किया हो तो अभी कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए थैंक यू, जय हिंद।